आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, तो आज का हमारा क्वेश्चन है a reciprocal of a fraction is obtained by inverting it upside down. ठीक है, तो हमसे कह रहा है क्या किसी फ्रैक्शन का रेसिप्रोकल हम उसे इन्वर्ट करके निकाल सकते हैं, यानी उसे उसके डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर में करके और न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर में कर देंगे, यानी अपसाइड डाउन कर देंगे, तो क्या हम उस फ्रैक्शन का रेसिप्रोकल निकाल सकते हैं? तो आंसर होगा यस। ठीक, क्योंकि अगर देखो जैसे हमारे पास कोई फ्रैक्शन है टू बाई थ्री, ठीक है, हमें इसका रेसिप्रोकल निकालना है, तो रेसिप्रोकल मतलब क्या होता है कि हम कोई ऐसा नंबर यहाँ पे उसका मल्टीप्लाई कराएं कि उसके इक्वल वन आ जाए। रेसिप्रोकल मतलब ये होता है ना इनवर्स नंबर, यानी इसका कोई भी नंबर माना जैसे लेट एक्स से मल्टीप्लाई कराएंगे तो एक्स हमारा क्या होना चाहिए, एक्स हमारा होना चाहिए x is equals to three by two, ये तो आएगा। यानी देखो अगर हम यहाँ से देखें टू बाई थ्री इंटू अगर थ्री बाई टू का मल्टीप्लाई करा रहा है तो देखो ये कितना आ रहा है, ये हमारा वन आ रहा है, है ना। तो यानी टू बाई थ्री का रेसिप्रोकल क्या होगा, थ्री बाई टू। और देखो ये सेम है, इन्वर्टिंग इट अपसाइड डाउन, यानी थ्री जो नीचे था वो ऊपर हो गया और टू जो ऊपर था वो नीचे हो गया, यानी ये अपसाइड डाउन हो गया, राइट, इन्वर इन्वर्स हो गया। टू बाई थ्री का इन्वर्स क्या होगा, three by two, inverse of two by three. ठीक, इसी तरह अगर हम दूसरा नंबर ले लें कोई फाइव बाई सेवन, तो अगर हम यहाँ पे किसका मल्टीप्लाई कराएं कि वन आ जाए रेसिप्रोकल, इनवर्स, इसका इनवर्स क्या होगा, इसको अपसाइड डाउन कर दो, यानी सेवन बाय फाइव। देखो फाइव से फाइव सेवन सेवन, आंसर कितना आ जाएगा वन। तो फाइव बाई सेवन का इनवर्स क्या होगा, सेवन बाई फाइव, यानी अपसाइड डाउन कर देंगे, तो यहाँ से इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, फाइव बाई सेवन का रेसिप्रोकल होगा सेवन बाई फाइव, और reciprocal of a fraction is obtained by inverting it upside down. तो आंसर इज यस। ठीक है, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।